om shanti. चार October 2022 प्रातः मुरली बाप दादा मधुबन। बाबा बोले, मीठे बच्चे, तुम्हें बाप को याद करने की रेस करनी है। बाप को भूलेंगे तो माया का गोला लग जाएगा। बाबा बोले, मीठे बच्चे, तुम्हें बाप को याद करने की रेस करनी है। बाप को भूलेंगे तो माया का गोला लग जाएगा। बाबा स्वयं भगवान निराकार परमात्मा, हम आत्माओं का पिता, हम बच्चों को श्रीमत देते, तुम्हें बाप को याद करने की रेस करनी है, क्योंकि रचयिता पिता है, स्वर्ग की रचना करते हैं, सुख धाम की रचना करने वाला भगवान हमें कहते रेस करो, याद की दौड़ी लगाओ, क्योंकि राजाई स्थापन हो रही है, पद नंबरवार हैं, तो जितना जो बच्चे पुरुषार्थ करते उतना ऊंच पद पाते। बाबा कहते जो याद नहीं करते, जो बाबा को भूल जाते हैं, उन पर माया का गोला अर्थात थप्पड़ लग जाता है। इसीलिए बाबा कहते तुम हो रूहानी घोड़े, तुम्हें याद की दौड़ी लगाना है। याद की दौड़ी लगाने से ही तुम्हारे विकर्म विनाश होंगे और तुम पतित से पावन बन जाएंगे, क्योंकि यह है गुप्त युद्ध। तुम्हारी लड़ाई है पांच विकार रूपी माया रूपी रावण से। तो बाबा कहते माया पर जीत पाने के लिए एक बाप को याद करो, याद की दौड़ी पहनो, तब ऊंच पद पा सकेंगे, माया जीत जगत जीत बन सकेंगे। प्रश्न किया बाबा ने, इस ड्रामा के किस गुह्य रहस्य को तुम बच्चे ही जानते हो? इस ड्रामा के किस गुह्य रहस्य को तुम बच्चे ही जानते हो? उत्तर में बाबा समझाते, तुम जानते हो इस ड्रामा में भिन्न भिन्न वेराइटी एक्टर हैं, हर एक का अलग-अलग पार्ट है, एक का पार्ट एक के फीचर दूसरे से नहीं मिलते हैं। जो ऑलराउंडर हीरो पार्टधारी हैं उनका ही गायन है।
बाबा कहते बाकी जो थोड़ा समय एक दो जन्म पार्ट बजाते वह कमजोर पार्टधारी हुए। अर्थात बाबा इस संगम युग पर हम बच्चों को ब्राह्मण बनाते, ब्राह्मण बनाकर सृष्टि के आदि मध्य अंत की नॉलेज देते। बाबा कहते जो बच्चे पूरे चौरासी जन्म लेते हैं वे बच्चे सतयुग में आते हैं और वे ही बच्चे बाबा के द्वारा ज्ञान सुनकर उसे धारण करते हैं। तो ऐसे बच्चे ऑलराउंडर पार्टधारी, हीरो पार्टधारी कहलाते हैं। और जो थोड़ा समय इस सृष्टि रंगमंच पर पार्ट बजाने आते हैं, बाबा कहते वे कमजोर पार्टधारी हैं। दूसरी बात बाबा समझाते, सभी पार्टधारियों में परमात्मा व्यापक हो, अकेला ही डांस नहीं करता। वह तो इस बेहद ड्रामा का डायरेक्टर है, वह नाम रूप से न्यारा नहीं। अगर न्यारा हो तो यह जो गायन है तुम्हारी गतमत तुम ही जानो, वह रॉन्ग हो जाए। बाबा कहते मनुष्य सर्वव्यापी कहते हैं, हर एक में परमात्मा व्यापक है ऐसा कहते हैं। पर तुम बच्चे अभी इस रहस्य को जानते हो कि बाबा नाम रूप से न्यारा नहीं है। बाबा का नाम शिव पिता परमात्मा है, निराकार दुनिया परम धाम का वासी है। तो बाबा कहते मैं नाम रूप से न्यारा नहीं हूँ, इस रहस्य को अभी तुम बच्चे जानते हो। ओम शांति। जैसे बाप ने कहा कि मैं साधारण बूढ़े तन में आता हूँ, अर्थात जिनकी वानप्रस्थ में रहने की अवस्था होती है, वानप्रस्थ अर्थात वाणी से परे, वह तो हुआ निर्माण धाम। बाबा कहते वह तो हुआ निर्वाण धाम। सुख धाम दुख धाम अर्थात जहां मनुष्य रहते हैं, सुख धाम में मनुष्य रहते हैं, वहां उन्हों को सुख मिलता है तो नाम सुखधाम रखा है। धाम में कोई रहते हैं, अच्छा फिर शांति धाम कहते हैं, वहां तो मनुष्य रहने वाले नहीं हैं। शांति धाम कहने से फिर सिद्ध होता है वहां आत्माएं रहती हैं, वहां मनुष्य रह नहीं सकते।
ऐसे नहीं कि मनुष्य सतयुग में शांति में रहते हैं तो कोई गुफा में रहते हैं वह मन को अमन कर देते हैं। नहीं, वहाँ तो है ही एक अद्वैत धर्म, द्वैत की बात ही नहीं। फिर जितने धर्म बढ़ते जाते हैं द्वैत बढ़ता जाता है। जहाँ द्वैत है वहाँ अशांति है। वानप्रस्थ उनको कहा जाता है निर्वाण धाम। वानप्रस्थ उनको कहा जाता है निर्वाण धाम। अब तुम बच्चों को पता है कि हम आत्माओं को रहना निर्वाण धाम में है, उनको फिर मुक्ति धाम कहा जाता है। वहाँ शांति में तो सिर्फ आत्माएं रहती हैं, सुख धाम में तो शरीर है ना। बाबा कहते सुख धाम में तो शरीर है ना, शरीर के साथ कभी शांति रह नहीं सकती। हठ योग प्राणायाम आदि बढ़ाकर दस बीस दिन व मास भी रहते हैं, परंतु कहाँ तक शांति में रहेंगे? मुक्ति जीवन मुक्ति में तो जा ना सके। यह ड्रामा है ना। इस समय सभी आत्माएं यहाँ कर्म क्षेत्र पर आ जानी चाहिए, क्योंकि नंबरवार आना है। आत्माएं भी नंबरवार है ना। कोई सतो प्रधान है, कोई सतो रजो तमो है। जो पिछाड़ी में थोड़ा पार्ट बजाते हैं वह तो जैसे कमजोर आत्माएं हैं, बिल्कुल थोड़ा पार्ट है, उनका इतना प्रभाव नहीं हो सकता। इतना बाबा कहते इतना गाए नहीं जाते। विचार करो कौन कौन गाए जाते हैं। ऊंचे ते ऊंचा है भगवान। भारत की ही बात है, दूसरी जगह किसका गायन करें? धर्म स्थापकों का। जैसे क्राइस्ट फिर पोप आते हैं, उनके भी चित्र हैं। गायन होता है जिन आत्माओं का, उनका भारी पार्ट है। तुम बच्चे सृष्टि के आदि मध्य अंत को जान गए हो। ड्रामा में कौन से फर्स्ट क्लास एक्टर हैं अखबार में भी डालते हैं, तो मनुष्यों को खेच हो कि फलाने को देखें।
कोई को पता नहीं कि यह बेहद का पाँच हजार वर्ष का ड्रामा है। विलायत जाने वाले भी बहुत गपोड़े मारते हैं, सबसे जास्ती यहाँ वाले गपोड़े मारते हैं। तो बाप आकर हमको सारी नॉलेज देते हैं। तुम्हारी बुद्धि में यह जरूर बैठना चाहिए। मुख्य क्रिएटर, डायरेक्टर, प्रिंसिपल एक्टर कौन है? shiv baba। वही नॉलेजफुल ब्लिसफुल है। हम shiv baba को एक्टर कह सकते हैं। मनुष्य तो कहते कि वह कभी एक्ट ही नहीं करते, वह नाम रूप से न्यारा है। फिर कहते हैं वह सर्वव्यापी है। तो क्या एक ही एक्टर है जो सब में डांस करता है? नहीं, यह तो एक की एक्ट भिन्न है। बाबा कहते यह तो हर एक की एक्ट भिन्न है, एक ना मिले दूसरे से। कितने अनेक मनुष्य हैं, एक के फीचर्स दूसरे से मिल नहीं सकते। बच्चे जानते हैं यह वर्ल्ड ड्रामा हूबहू रिपीट होता है। तुम्हारे पास गीत भी है कि फिर से गीता का ज्ञान सुनाना पड़ा। बाप कहते हैं तुमको मैं कितना बारी ज्ञान सुनाता हूँ। हम तुम और सारी दुनिया अब है, कल्प पहले भी थी, कल्प कल्प फिर मिले, मिलते रहेंगे। बाबा कहते दूसरी और दुनिया होती नहीं। बाप कहते हैं हम एक हैं तो रचना भी एक है। गॉड इज वन, दूसरे का नाम निशान नहीं। ऊंचे ते ऊंचा है ही एक shiv baba। फिर कहते हैं त्रिमूर्ति ब्रह्मा। ब्रह्मा में बाबा कहते त्रिमूर्ति में ब्रह्मा को जास्ती रखते हैं, त्रिमूर्ति शंकर नहीं कहेंगे। गाया भी जाता है देव देव शंकर को, वह विष्णु को भी गुरु नहीं कहेंगे। त्रिमूर्ति के मुख्य ब्रह्मा है, वह सूक्ष्म वतनवासी तो है संपूर्ण ब्रह्मा। फीचर्स तो एक जैसे ही हैं, तो ऊंच ते ऊंच हुआ shiv baba, सभी का बाबा। फिर गाया जाता है ग्रेट ग्रेट ग्रैंड फादर, जिससे मनुष्य सृष्टि रूपी सिजरा निकलता है। यह मनुष्य सृष्टि रूपी झाड़ है। पहले पहले एडम अर्थात आदि देव आदि देवी उनसे रचना रचते हैं, परंतु ब्रह्मा कुमार कुमारी कोई सब थोड़े ही बनते हैं। जो ब्राह्मण बनते हैं वही फिर देवता बनते हैं। यह पढ़ाई है यज्ञ में चाहिए भी ब्राह्मण। वह ब्राह्मण लोग मटेरियल यज्ञ रचने वाले हैं। तुम्हारा यज्ञ है रूहानी।
उनका यज्ञ कुछ समय चलता है, फिर पिछाड़ी में आहुति डालते हैं, तिल धृत आदि। यह तो बड़ा भारी यज्ञ है, इसमें सारी दुनिया स्वाहा हो जाती है। सतयुग त्रेता में कभी यज्ञ होता नहीं। वह यज्ञ रचते हैं उपद्रव मिटाने के लिए। उपद्रव शुरू होते हैं द्वापर से। बाप कहते हैं इस यज्ञ के बाद फिर आधा कल्प कोई यज्ञ होता नहीं। समझाया जाता है अब जज करो राइट कौन है। यह छोटे छोटे यज्ञ सब हद के हैं। यह है बेहद का यज्ञ। इस यज्ञ में सारी आहुति पड़नी है। फिर आधा कल्प कोई यज्ञ नहीं, कोई मंदिर पूजा के लिए नहीं होता। मंदिर बनते ही हैं भक्ति मार्ग में। तो ऊंचे ते ऊंच shiv baba को सब भगत याद करते हैं, परंतु पहचान ना, बाबा कहते परंतु पहचान ना होने कारण नेति नेति कह देते हैं। रचना और रचता का पारावार हम पा नहीं सकते। और फिर गाते हैं भगवान तुम्हारी गत मत न्यारी, आपे ही जानो। जरूर कोई चीज है तब तो कहते हैं ना, आप ही जानो, जरूर नाम रूप वाला होगा। बाबा कहते तब तो कहते हैं हे भगवान आपकी गतमत न्यारी, परंतु मनुष्य तो इसका अर्थ समझते नहीं है। आप समझते हैं मेरी मत सबसे न्यारी है, तुमको शूद्र से ब्राह्मण बनाकर फिर श्रेष्ठ देवता बनाता हूँ, जीवन मुक्ति दाता हूँ, मैं सर्व का लिबरेटर हूँ। कलयुग पूरा हो फिर सतयुग होता है। सतयुग में दुख की बात होती नहीं। बाप अब दुख से लिबरेट करते हैं, बाकी सब शांतिधाम में चले जाएंगे। कलयुग के अंत से में ही लिबरेटर आते हैं, आकर नरक को स्वर्ग बनाते हैं। यहाँ तो बहुत दुख हैं इनकी स्वर्ग, बाबा कहते यहाँ तो बहुत दुख हैं, इनको स्वर्ग कह नहीं सकते। पुरानी दुनिया को नई दुनिया थोड़े ही कहेंगे। नई दुनिया में लक्ष्मी नारायण का राज्य था, पुरानी दुनिया में क्या लगा पड़ा है। यह फिर नई दुनिया बनती है ऊंचे ते ऊंच। बाबा ही आकर पुरानी दुनिया से नई दुनिया बनाते हैं। सूक्ष्म वतनवासी ब्रह्मा विष्णु शंकर को देवता कहते हैं। ऐसे कहाँ भी लिखा हुआ नहीं कि प्रजापिता ब्रह्मा सूक्ष्म वतनवासी है। सूक्ष्म वतन में थोड़े ही प्रजा होती है।
प्रजापिता ब्रह्मा तो जरूर यहाँ चाहिए। ऊंचे ते ऊंच shiv baba, फिर सेकंड नंबर में है ब्रह्मा। shiv baba इन ब्रह्मा द्वारा बैठ सर्विस करते हैं, ब्राह्मणों को देवता बनाते हैं। यह तो है ही पाप आत्माओं की दुनिया, रावण राज्य। जो कुछ करते हैं उनसे मनुष्यों के पाप ही होते हैं। भ्रष्टाचारियों से ही लेन देन होगी। भ्रष्टाचार शुरू होता है द्वापर से, फिर अंत में बाप आकर महान श्रेष्ठाचारी बनाते हैं। कला कमती होने में पाँच हजार वर्ष लगते हैं। जो श्रेष्ठ ते श्रेष्ठ देवता थे वही फिर नीचे उतरते हैं। यह खेल ही ऐसा है, कितना अच्छी रीति बाप बैठ समझाते हैं। कोई बैठ समझे तो अच्छी तरह से समझ सकते हैं। <coughs> बाबा कहते तुम तो कराची में भट्टी में पड़े समझने के लिए आते थे। बाबा कहते तुम तो कराची में भट्टी में पड़े समझने के लिए आते थे। पार्टीशन के बाद सब भाग गए, तुम तो वहां रहे पड़े थे। तुमको किसका संग नहीं था। संग से दूर होते भी नंबरवार पुरुषार्थ किया। सब तो एक जैसा पुरुषार्थ कर नहीं सकते। स्कूल में भी सब एक जैसे नंबर कोई लेते नहीं। दो स्टूडेंटों को 99 मार्क्स मिल नहीं सकते। क्लास में एक दो के ऊपर थोड़े ही बैठेंगे। घोड़े भी रे, बाबा कहते घोड़े की भी रेस होती है, उसमें भी एक जैसे दो हो नहीं सकते। इसका नाम रखा है राजस्व अश्वमेघ। अश्व कहा जाता है घोड़े को। तुम हो रूहानी घोड़े, तुम्हारी दौड़ है घर की तरफ की। पहले हम बाप के पास पहुंचे, वहां तो साइकिलों को घोड़ों की रेस होती है। बाबा कहते वहां तो साइकिलों की घोड़ों की रेस होती है, युद्ध की भी रेस होती है। तुम्हारी युद्ध की युद्ध रेस की रेस है। तुम्हारी माया पर जीत पाने की युद्ध है और बाप को याद करने के लिए कहा जाता है।
बाबा कहते कोई यह नहीं कहता, बाबा कहते कोई यह नहीं कहा जाता है कि गुरु नानक को याद करो या कोई और को याद करो। सर्व का सदगति दाता एक है, वास्तव में सर्व पर दया करने वाला भी एक ही है। सर्व का सदगति दाता पतित पावन भी एक है। उन्होंने अपने ऊपर नाम रखवाया है तो झूठा हुआ ना। सर्व को सुख देने वाला एक है। सुखधाम में भी बाप ही ले जाते हैं, तो बाप से ही सुखधाम का वर्षा लेना चाहिए। आधा कल्प रावण ने श्राप दिया है, अब बाप से वर्षा लो। यह तो है ही पाप आत्माओं की दुनिया, देवताओं की है पुण्य आत्माओं की दुनिया। पाप की दुनिया में पुण्य होता नहीं। यह तो गपोड़े मारते हैं कि फलाना मरा स्वर्गवासी हुआ। अरे स्वर्ग है ही नहीं तो फिर स्वर्ग में जन्म कैसे मिलेगा? यह भी समझने वाले समझें। समझने के लिए कोई यहाँ बैठना नहीं है। भल विलायत में रहो, परंतु सात रोज बाबा के संग में जरूर रहना पड़े, क्योंकि संग तारे कुसंग बोरे। अगर तीर लग गया तो कहेगा और सात रोज रहना है। तो बाबा परीक्षा भी लेते हैं कि पूरा निश्चय है, दिल लगती है, तीर लगता है। बाप पढ़ाते हैं। अरे बाप के पास तो रहना चाहिए ना, तब पक्का रंग लग जाए तो विलायत में भी जा सकते हो। अभी पवित्र बनेंगे तो 21 जन्मों की राजाई मिलेगी। कम बात है क्या? एक जन्म पवित्र बनो कोई बड़ी बात है? बाबा युक्तियां तो बहुत बना बताते हैं। बाबा कहते बाबा युक्तियां तो बहुत बताते हैं। आहिस्ते आहिस्ते युक्ति से चलो जिससे खिटपिट ना हो। बाबा कहते आहिस्ते आहिस्ते युक्ति से चलो जिसमें खिटपिट ना हो, दोस्ती भी रहे और अपने आप को छुड़ाते भी रहो। बाबा रांझू रमनबाज है तो रमज अर्थात युक्ति बताते हैं, ऐसे ऐसे करो। बहुत बच्चियां भू भू करके पति को ले आती हैं, फिर पति स्त्री के चरण में गिरते हैं कि इसने मुझे बचाया। वह ब्राह्मण तो विकार का हथियाला बांधते हैं। यहाँ ब्रह्मा और ब्राह्मण हथियाला बांधते हैं पवित्रता का, वह कैंसिल करते हैं। बच्चे कहते भी हैं बाबा आप हमको स्वर्ग में ले जाते हो, आपकी हम क्यों नहीं मानेंगे? खुशी से पवित्रता का कंगन मानते हैं। अच्छा, मीठे मीठे सिकिलदे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम सब रूहानी बच्चों की रूहानी मात पिता बाप दादा को याद प्यार, गुड मॉर्निंग और नमस्ते। धारणा के लिए मुख्य सार में बाबा कहते, पहली पॉइंट, पवित्र बनने की युक्ति आपे ही रचनी है। 21 जन्मों की राजाई के लिए पवित्रता की प्रतिज्ञा करनी है। दूसरी पॉइंट बाबा कहते, श्रेष्ठ ते श्रेष्ठ बनने के लिए श्रेष्ठाचारियों से लेन देन करनी है। बाप के संग में रहकर निर्भय बनना है। वरदान दिया बाबा ने। वरदान में बाबा कहते, सर्वशक्तिमान के साथ की स्मृति द्वारा सदा सफलता का अनुभव करने वाले कंबाइंड रूपधारी भाव। सर्वशक्तिमान के साथ की स्मृति द्वारा सदा सफलता का अनुभव करने वाले कंबाइंड रूपधारी भाव। डिटेल में बाबा कहते, सर्वशक्तिमान बाप को अपना साथी बना लो तो शक्तियां सदा साथ रहेंगी, और जहां सर्वशक्तियां हैं वहां सफलता ना हो यह संभव है। लेकिन बाबा कहते, जहां सर्वशक्तियां हैं वहां सफलता ना हो यह असंभव है। लेकिन यदि बाप से कंबाइंड रहने में कमी है, माया कंबाइंड रूप को अलग कर देती है, तो सफलता भी कम हो जाती है। मेहनत करने के बाद सफलता होती है। मास्टर सर्वशक्तिमान के आगे सफलता तो आगे पीछे घूमती है। मास्टर सर्वशक्तिमान के आगे सफलता तो आगे पीछे घूमती है। स्लोगन में बाबा कहते, सबकी दुआएं लेनी है तो हाँ जी करते हुए सहयोग का हाथ बढ़ाते चलो। सबकी दुआएं लेनी है तो हाँ जी करते हुए सहयोग का हाथ बढ़ाते चलो। अच्छा, ये थे बाबा के महावाक्य। ओम शांति।